E S P N Cricinfo ने आज एक रिपोर्ट पब्लिश की है Shan Masood के बारे में। आप जानते हैं कि E S P N Cricinfo बहुत मोतबर क्रिकेट वेबसाइट है, दुनिया की सबसे बड़ी, सबसे मोतबर वेबसाइट, और उन्होंने ये क्लेम किया है कि Shan Masood का कप्तानी से हटना तय है। और वो जो शेर है ना कि ज, कि जी का जाना ठहर गया है, सुबह गया कि शाम गया, वही बात है। आ, उनकी जो हेडिंग थी इस रिपोर्ट की, उसका अगर हम ज़रा शायराना ट्रांसलेशन करें तो वो यही शेर बनता है। वो कहते क्या हैं, उस्मान समीउद्दीन ने बेसिकली ये लिखा है। उस्मान समीउद्दीन पाकिस्तानी क्रिकेट के बारे में Cricinfo के करस्पॉन्डेंट हैं, तो वो ये कहते हैं कि Shan Masood की जो कप्तानी का फ्यूचर है वो बहुत ज़्यादा ग्रिम है और उनका जाना तय है। और ये हो सकता है कि ये जो बांग्लादेश के खिलाफ दूसरा टेस्ट मैच है जिसका आज पहला दिन वॉश आउट हो गया, यही इनके करियर का आखिरी टेस्ट मैच हो एज कैप्टन। वो ये कहते हैं कि पहले तो Shan Masood चार के चार मैचेस हारे शुरू वाले, और ये भी उन्होंने हिस्ट्री क्रिएट की कि पाकिस्तानी कोई कैप्टन पहले चार टेस्ट मैचेस मुसलसल हार गया हो। और फिर वो कहते हैं कि जैसे उन्होंने पिछले मैच के बाद प्रेजेंटेशन में जैसे उन्होंने बात की और जो उन्होंने वजूहात बताई अपने हारने की, पिच रीड नहीं कर सके, बांग्लादेश के बैट्समैनों के एज के चौके होते रहे, और इस तरह के उन्होंने कहा कि उन्होंने जवाब दिए जो बिल्कुल बचगाना थे और जिनको देख के बंदा हैरान होता है कि ये क्या बात कर रहे हैं। तो आ, उनके कहने का मतलब ये था कि Shan Masood को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि उनके साथ हुआ क्या है। और अब वो ये समझते हैं कि ये टेस्ट मैच खासकर जैसा कि ये एक्सपेक्टेड है कि ये मैच बारिश की वजह से ड्रॉ हो जाएगा और पाकिस्तान फर्स्ट एवर सीरीज बांग्लादेश से हारेगा, और बांग्लादेश की हिस्ट्री में ये फर्स्ट टाइम होगा कि वो टॉप सेवन टीम्स में से किसी टीम को उनके घर में जाके हरा के आएँ। और बांग्लादेश के को टेस्ट स्टेटस मिलने के बाद ये दूसरी दफ़ा होगा कि वो किसी ऐसी टीम को हराएं जिनके पास उनसे पहले का टेस्ट स्टेटस था। इससे पहले उन्होंने दो हज़ार नौ में वेस्ट इंडीज़ को एक सीरीज हराई हुई थी। तो ये एक बहुत बड़ी एम्बेरसमेंट पाकिस्तान के लिए होगी अगर ये मैच ड्रॉ होता है। तो उसका जो प्रेशर है, जो लैश बैक है, वो इतना ज़्यादा सीवियर होगा कि Shan Masood के लिए अपनी कप्तानी बचाना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। ये Cricinfo की प्रेडिक्शन है। अब अगला कप्तान कौन होगा? Shan Masood अगर हटते हैं इस मैच के बाद तो पाकिस्तान का जो अगला टेस्ट कैप्टन होगा वो कौन होगा? अब जो सिचुएशन है वो इस वक्त ऐसी है कि pcb खुद भी एक बॉक्स में है, यानी एक तरफ आप Shaheen Afridi को आप पनिश कर रहे हैं, ड्रॉप कर रहे हैं, कप्तानी से हटा रहे हैं, इसका मतलब है वो तो कैप्टन नहीं हो सकते। Babar Azam ने जो पीछे परफॉर्म किया है, आपने उनको हटा के Shan Masood को बनाया था और उसके बाद बाबर को वाइट बॉल की कप्तानी मिली भी है तो उन्होंने क्या परफॉर्म कर लिया है। इसका मतलब है कि अगर Shan Masood को हटाते हो तो फिर आपके पास Babar Azam का ऑप्शन भी नहीं है, क्योंकि आप जिस कप्तान को बुरी कप्तानी की वजह से हटा के या रिजल्ट्स ना प्रोड्यूस होने की वजह से हटा के Shan Masood को लाए हो तो Shan Masood को हटा के उसी को वापस लाने का कोई लॉजिक नहीं बनती, और ख़ास करके वो अभी भी बुरे रिजल्ट दे रहा हो वाइट बॉल के अंदर जिसमें वो कप्तानी कर रहा है, तो इसका मतलब है कि Babar Azam भी कैप्टन नहीं बन सकते।
Shan Masood अगर जाते हैं तो फिर ऑप्शन क्या बचता है? टेस्ट टीम अगर अब देखा जाए तो इस टेस्ट टीम में सिर्फ एक प्लेयर है Mohammed Rizwan, जो कि एक कैप्टन बन सकता है। मगर चूंकि आपने सऊद शकील को वाइस कैप्टन बनाया हुआ है और सऊद शकील बहुत जूनियर प्लेयर है, तो क्या आप ये रिस्क ले सकते हो कि पाकिस्तान के कल्चर में, पाकिस्तान के एनवायरनमेंट में, पाकिस्तानी माइंडसेट में आप एक जूनियर प्लेयर को कैप्टन बना दोगे और टीम उसकी सपोर्ट करती रहेगी, टीम उसके साथ उस तरीके से कंफर्टेबल होगी? बहुत मुश्किल है, ये बहुत बड़ी कॉल होगी, बहुत मुश्किल कॉल होगी अगर ली, ली जाती है तो सऊद शकील वाली। रिजवान को बनाना निस्बतन सेफ ऑप्शन होगा, इस लिहाज से कि सीनियर भी है, इस लिहाज से captaincy का ब्रेन भी है, इस लिहाज से कि परफॉर्मर भी है, इस लिहाज से कि प्लेयर्स के साथ जेल भी है, प्लेयर्स के साथ उसकी केमिस्ट्री भी अच्छी है, प्लेयर्स को सपोर्ट करेंगे, तो लॉजिकली होना चाहिए। लेकिन फिर वही बात, आप एक बंदे को वाइस कैप्टन बनाते हो, कैप्टन को चेंज करते हो और जो वाइस कैप्टन है वो वहीं पे रहता है और आप किसी और को कैप्टन लेके आ जाते हो। ये भी एक बड़ा इलॉजिकल सी बात लगती है और इस पर pcb के ऊपर भी सवाल उठेगा, प्रेशर उठेगा कि भाई अगर आपने वाइस कैप्टन बनाया ही क्यों अगर आपने उसको कैप्टन के तौर पर प्रमोट नहीं करना था। लेकिन बहरहाल सऊद शकील को कैप्टन बनाना मुश्किल डिसीजन होगा। जैसे कि Cricinfo ने प्रेडिक्ट किया है, Shan Masood अगर जाएंगे तो फिर रिजवान ही कैप्टन आएंगे।